जय जिनेंद्र, जय भोलेनाथ। दोस्तों तीन बज के सैंतीस मिनट हो चुकी है और मार्केट को बंद हुए सिर्फ सात मिनट हुआ है। सबसे पहले DISCLAIMER देख लेते हैं, इसको पढ़ना अनिवार्य मैंडेटरी है। अब हम एनालिसिस करेंगे कल जो मंगलवार है, क्योंकि वेडनेसडे को आपको पता है गणेश चतुर्थी की छुट्टी है, तो कल का दिन बहुत वाइटल है और कल एक बड़ी गिरावट भी दिखेगी, लेकिन हो सकता है फोर जीरो फोर वन जीरो जाके गिरे, हो सकता है, लेकिन कल की गिरावट काफ़ी बड़ी रहेगी, ये मैं आपको बोल सकता हूँ। तो हो सकता है फोर वन जीरो से फोर टू जीरो के आसपास जाके फिर गिरे, ये स्पॉट के फिगर बोल रहा हूँ मैं। तो DISCLAIMER, इसको पढ़ना अनिवार्य, mandatory. Let's start analysis for tomorrow. सबसे पहले मैं आपको डेली चार्ट दिखा देता हूँ। This is the daily chart of Nifty. तो आज Nifty अपने ट्वेंटी ई एम ए और टेन ई एम ए दोनों के नीचे बंद किया है। This is the twenty E M A जो कि सत्रह चार सौ आठ पे है। कितना पे? सत्रह चार सौ आठ पे है इसका ट्वेंटी ई एम ए। ओके, ये आपको दिखाई दे रहा होगा। इसको मैं थोड़ा सा जूम एक्स्ट्रा कर देता हूँ। अब आपको ये फिगर बहुत अच्छे से दिखाई दे रहा होगा। ट्वेंटी ई एम ए का सत्रह चार सौ आठ दे रहा है। चलिए अब देखिए आज क्या हुआ। आज मार्केट ने एक पॉजिटिव कैंडल बनाया है, येट ये पॉजिटिव नहीं है, येट ये पॉजिटिव नहीं है। इसका मुख्य कारण क्या है देखिए, आपको मैं सिंपल, आपको मैंने ये कब का कभी बता दिया था कि it is a diamond pattern, ठीक है, okay, it is a diamond pattern and look the breakdown has come here. तो इस लेवल से इसकी सीध में ये लेवल है, तो ये लेवल कितना आता है एग्जैक्टली ये लेवल मैं पता कर लेता हूँ पहले। ये लेवल है सत्रह पाँच सौ बीस, ठीक है, सत्रह पाँच सौ बीस के नीचे इसमें ब्रेकडाउन आ गया इस पैटर्न में। ये आपको थोड़ा थोड़ा आप, आप ध्यान से देखोगे, it is, it is looking like a diamond. कैसा? एक डायमंड जैसा दिखाई दे रहा, ठीक है। अब इसका ब्रेकडाउन आया तो डायमंड की जितनी हाइट है, और ये देखिए टॉप पे डायमंड बना, टॉप पे डायमंड एक रिवर्सल का बहुत अच्छा इंडिकेटर है या पैटर्न है, जो भी आप समझो।
<coughs> टॉप पे ऐसा डायमंड बनता है तो बहुत अच्छी रिवर्सल आ सकती है। तो हम मिनिमम टारगेट निकालने की कोशिश करते हैं। What could be the minimum target if the breakdown has come below 17,520? क्या मिनिमम टारगेट हो सकता है निफ्टी का, क्योंकि 520 पे ब्रेकडाउन आ गया है। अब यहाँ पे सत्रह नौ सौ बानवे मैं लिख लेता हूँ, 17,992 माइनस 17,345, आपको याद ही होगा लोग, मुझे तो याद है। It comes 647 points, 647 points from सत्रह पाँच सौ बीस, ठीक है। 647 पॉइंट्स को अगर आप सत्रह पाँच सौ बीस से माइनस करते हो तो what is the target coming? 16,873, 16,873 Nifty spot, ये टारगेट बनता है, is the target as per diamond pattern. क्या टारगेट बनता है? 16,873। ये आप लोग नोट डाउन कर लीजिए। अब थोड़ा सा यहाँ पे दिमाग यूज़ करेगा, अपना टारगेट को इससे 60-70 पॉइंट ऊपर लिख लीजिए, 6950 लिख लीजिए, ठीक है, 69। अब ये 6950 हो सकता है इसी फ्राइडे तक आ जाए या मैक्स टू मैक्स नेक्स्ट मंगलवार तक आ जाए, मैक्स टू मैक्स। यहाँ इसने अपना काम कर दिया और ये in spite of a positive white candle today, why I am saying, मैं क्यों बोल रहा हूँ कि कल एक भारी दिन रहेगा। देखिए 20 ई एम ए को छू भी नहीं पाया पूरे दिन में। इसका 20 ई एम ए कितना था? 408, जो मैंने आपको अभी दिखाया 408, और ये आज का हाई बनाया 380 का और लो बनाया 166 का, ठीक है। और नो डाउट अपने ऊपर के, तो कल क्या हो, हो सकता है, टुमारो we में सी कि ये सत्रह चार सौ तीस, चार सौ बत्तीस के हाई बना के एक बड़ी रेड कैंडल बनाए, ये पॉसिबिलिटी है। और या फिर सरप्राइजिंगली गैप डाउन से ही स्टार्ट कर दे। लेकिन मुझे थोड़ा सा चांस लगता है कि कल एक बार 430, साठ, 440 ऐसा कुछ फिगर ला के फिर देगा, ऐसा लगता है, मगर देगा, ये आप समझ लीजिए, ठीक है। अब यहाँ क्या किया, यहाँ उन, उन लोगों में फिर से होप्स जगा दी जो लोग तेजी में थे, ठीक है।
अब हम लोग सबसे पहले पीसीआर देख लेते हैं कहाँ पहुँचा है, क्योंकि it is a very important thing to watch. तो पीसीआर आज इंटरेस्टिंगली ऊपर आया है, अभी तक तो मुझे यही दिख रहा था, अब देखता हूँ क्या हुआ। पीसीआर कंफर्टेबल है, यहाँ से पीसीआर तो ऐसा बोलता है कि सात आठ सौ पॉइंट आराम से गिरा सकता है मार्केट, कोई दिक्कत नहीं है मार्केट, छः सात सौ पॉइंट तो आराम से गिरा सकता है, ठीक है। तब तक पीसीआर हाईली ओवरसोल्ड नहीं होगा। तो अब हमारा एक तो टारगेट ये निकला 16873। अब 873 को अगर हम चार्ट पे प्लॉट करके देखें तो वो कहाँ आता है, करीब करीब यहाँ आता है। अब यहाँ पे आपको याद होगा पिछला हाई था this one, ठीक से याद होगा आपको 16793। मुझे तो फिगर्स याद रहते हैं, फिर भी मैं चेक कर लेता हूँ। देख लीजिए तीन, तीन जून को 16793 का हाई था, तो इतना यादाश्त तेज रहती है 167। तो मैंने आज टारगेट कर दिया 873। तो इसको रिटेस्ट करने के लिए तो इस पैटर्न का टारगेट आ सकता है, हो सकता है ये इससे भी 100 पॉइंट नीचे जाए, यानी कि 786 तक आए, 786 तक, क्योंकि पिछला ब्रेकआउट ये आया था ब्रेकआउट, ठीक है। अब ये ब्रेकआउट घूम फिर के वापस से रिटेस्ट होने के लिए आ रहा है, ठीक है। ऐसे रिटेस्ट होगा और यहाँ सपोर्ट लेके हो सकता है एक रैली फिर से सत्रह चार सौ की तरफ जाए और फिर एक बड़ी और गिरावट, ये मेरा मानना है। तो मेरा टारगेट यही आ रहा है। आज भी आपने देखा वो पुट हमारा 400 की तरफ गया, जबकि मैंने आपको सुबह ही दिखा दिया था। तो आप देखो, मैं फ्राइडे को भी आपको खुलेआम बोल रहा था कि मिनिमम 200 पॉइंट का गिरावट आएगी। तो आपने अगर आज का लो देखा होता तो उस हिसाब से तो 166 400 पॉइंट से ज़्यादा की गिरावट आ गई, ठीक है। तो अब ये आपको ध्यान रखना। अब आ जाइए थोड़ा डिटेल में, हम इसके 5 मिनट के चार्ट को देख लेते हैं। Is five minute chart, yes. अब ये तो चार्ट मेरा पहले से प्लॉट किया हुआ, मैंने कुछ नहीं किया इसमें, आज ना छेड़ा ना कुछ किया। तो ये चार्ट आप देखिए, ये 345 का सपोर्ट था, ध्यान दीजिएगा, मैं बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बता रहा हूँ। ये पिछला बार 345, अरे हाँ, पिछली बार इसने 345 का लो बनाया था, ठीक है। अब देखो आप, आज दिन में दो बार इसको पार करके टिकने की कोशिश किया, दो बार, जबकि नीचे इससे काफ़ी आया।
नीचे इससे बाइंग जोन में भी आया था। ये देखिए, ये बाइंग जोन मेरा बहुत पहले से ड्रॉ किया हुआ है, बहुत पहले से। देखते हैं ये जोन कहाँ पे, देख लेंगे अभी। तो इस जगह से घुमा मार्केट, ये मेरा बाइंग जोन उसी दिन का ड्रॉ किया हुआ है, थर्सडे फ्राइडे का। तो यहाँ से मार्केट घुमा, लेकिन इस जगह जो पहले का सपोर्ट था 345, इसी जगह दो तीन बार रेजिस्टेंस खा के इसके नीचे ही ट्रेड कर रहा है, क्योंकि आज 312 की क्लोजिंग आई। तो ये अपने आप में एक वीकनेस दिखाता है। अब जब तक ये कल 345 के ऊपर नहीं टिके, ये वीक ही रहेगा, ये ऐसे भी आ सकता है, समझ में आया? तो हो सकता है गैप मतलब ऊपर नहीं जाए और यहीं से this could be the way. अब हम लोग इसको क्लियर करते हैं और देखते हैं ये सपोर्ट लाइन मैंने क्यों ड्रॉ की थी पहले। इसको स्क्वीज कर देते हैं। देखिए यहाँ एक दो तीन बार सपोर्ट लिया मार्केट ने। इस जगह पहले, इसके पहले मार्केट ने यहाँ सपोर्ट लिया था, यहाँ सपोर्ट लिया था और यहाँ, और आज भी देखिए एग्जैक्टली यहाँ सपोर्ट ले लिया। अब क्या होगा, जैसे ही ये लेवल टूटेगा तो अगला सपोर्ट लेवल क्या हो जाएगा, this one. ये क्या है, this will be the best support. ये क्या लेवल है, इसको ड्रॉ कर देता हूँ, क्लियर करूँ पहले। ये ड्राइंग को क्लियर नहीं करे तो ये चलने नहीं देता आगे। तो पहले का ये सपोर्ट था, ये सपोर्ट था, ये स-, और आज इसने ठीक यहीं पे सपोर्ट लेके ऊपर गया, लेकिन इस रेजिस्टेंस को रेजिस्टेंस माना। अब अगला सपोर्ट क्या है, अगला एक सपोर्ट ये है, यहाँ पे लाइन ड्रॉ कर देते हैं हम लोग। एक ये सपोर्ट रहेगा 17,015 का, दूसरा बड़ा सपोर्ट रहेगा और तीसरा बहुत बड़ा सपोर्ट रहेगा ये होगा।
ये हम लेवल्स आपको बता देते हैं। अब नीचे में, क्योंकि ये टूटेगा, ये जो आज का लो है वो टूटेगा, आप मान के चलिए 90% दिख रहा है, ये ऐसा ही बन रहा है, तो ये टूटेगा तो पहला सपोर्ट इसको बड़ा मिलेगा 17,015 पे। आप लोग नोट करते जाइए, मैं यहाँ लिखते जाता हूँ 17,015, ये सपोर्ट लेवल से आप लोग नोट कर लीजिएगा, नीचे के बता रहा हूँ 17,015, ठीक है। नंबर 2 क्या था, 16,875। अरे वाह, 16,875। अब देखिए ये टारगेट से मैच कर रहा है कि नहीं डायमंड पैटर्न की, 16,875। तीसरा सपोर्ट कहाँ पे है, जो काफ़ी बड़ा सपोर्ट मान सकते हैं हम उसको, क्योंकि यहाँ रेजिस्टेंस लेवल था 16,754। ये तीनों लेवल आप लोग लिख के रखिए, हो सकता है तीनों ही आ जाए मंगलवार तक, नेक्स्ट मंगलवार तक, इस मंगलवार नहीं। तो ये तीनों आप लिख के रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है ये तीनों। मैं भी इसका एक फ़ोटो मेरे कैमरे में ले लेता हूँ, मुझे याद रहे ताकि फ्यूचर में देखना नहीं पड़े। आ गया, तो मैंने भी फ़ोटो खींच लिया। ये बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है, मैं इसमें अपने आप के लिए सेव कर लेता हूँ इसको, ठीक है। तो 17,015 पहला टारगेट आपका आएगा, दूसरा टारगेट आ रहा है 16,875। ये सब स्पॉट के लेवल्स है और डायमंड पैटर्न का टारगेट ये आ रहा है। तो मोटा मोटा निचोड़ हमारे पास सब कुछ सामने आ गया है, अब कुछ ज़्यादा सोचने का नहीं है। तो दिस इज़ द, देखिए आपको ये ड्राइंग पूरी दिखाई दे, और स्क्वीज कर दो इसको, अब आपको एक ही, एक ही, एक ही फ्रेम में सब दिख रहा है। ये सपोर्ट्स, तो ये लाइन मैं कब से ड्रॉ कर रखा था, अब ये नीचे की लाइंस का बारी है। भाई 2 मिनट में फ़ोन करता हूँ आपको, वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। तो आप देखो ये सारी लाइंस मेरी काम आई, और आज ये वाली लाइन जो एकदम टाइम का सपोर्ट था, आज पूरे दिन मार्केट में रेजिस्टेंस का काम किया। So I was pretty confident. अब हम लोग एक बार थोड़ा सा BANKNIFTY को मैं इतना इंटरेस्ट नहीं लेता हूँ, फिर भी लेट्स सी।
अब BankNifty का भी टारगेट चलिए आपके लिए निकाल देता हूँ, मैं ज़्यादा इस, इसका लंबा चौड़ा एनालिसिस नहीं करूँगा, ठीक है। Pure diamond pattern and this is the breakdown. यहाँ ब्रेकडाउन माँगता हूँ मैं 39,000 के नीचे, ठीक है। तो 39 माइनस आज ये क्या टारगेट आ रहा है, 39,759 माइनस 37,950, 39,759 माइनस 37,950 कितना होता है ये? 39,759 माइनस 37,950, 1809 पॉइंट होता है ये, 1809, ठीक है। ये डायमंड का पॉइंट्स है। अब कितना गिरेगा, हमको गिरेगा कैसे गिरना, टारगेट क्या निकल रहा है, 39,000 माइनस 1809। अब टारगेट क्या निकल रहा है, targets of diamond pattern in BankNifty is 39,000 minus 1809 is equal to 37,191। ये आपका टारगेट निकल रहा है BankNifty का, 37,191। इसको आप लोग नोट डाउन कर लीजिए। अब मैं इसका बाकी चीज़ नहीं बताने वाला हूँ, इतना काफ़ी बता दिया। ये इसका टारगेट निकल रहा है, इसका आप चाहो तो एक फ़ोटो ले लो, मैं भी ले लेता हूँ, ठीक है। तो ये आपको क्लियर दिख रहा है, ये टारगेट आ रहा है। ये 1800 पॉइंट कहाँ से लाया, इस पैटर्न से लाया, और ब्रेकडाउन पॉइंट से माइनस करोगे तो ये टारगेट दिखाई दे रहा है। So this is it. Video पसंद आएगा 2000 से अगर एक लाइक भी कम मिलता है तो don't expect me to come tomorrow tomorrow morning as well as afternoon. मैं 2-3 दिन फिर से छुट्टी ले लूँगा। मिनिमम 2000 लाइक, अगर 3000 लाइक दिए तो सुबह आठ साढ़े आठ बजे मैं एक स्पेशल कॉल या 9 बजे एक स्पेशल कॉल एडवांस में बिफोर मार्केट आपको दूँगा।
नौ बजे, नौ पंद्रह पे मार्केट खुलता है, नौ बजे पब्लिकली दूंगा, लेकिन it should like should be three thousand plus. जय जिनेंद्र, जय भोले।